आज के इस वीडियो में हम Electronegativity के लिए एक और स्केल के बारे में बात करेंगे जो कि है mulliken scale. इसे डेवलप किया था अमेरिकन फिजिसिस्ट और केमिस्ट रॉबर्ट mulliken ने। तो सबसे पहले तो हमें यह देखना होगा कि Electronegativity होता क्या है। तो जैसे कि आपको पता है कि अगर दो एटम्स के बीच कोवैलेंट बॉन्ड बनता है, ये है शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो जो जितना ज्यादा उस शेयर्ड पेयर को अट्रैक्ट कर पाता है अपने तरफ, उसका Electronegativity उतना ज्यादा होता है। अब ये जो Electronegativity टर्म है ये नॉन मेजरेबल क्वांटिटी है, ये क्वांटिटी नॉन मेजरेबल है, this is a non measurable quantity. So ये सिर्फ इतना बताता है Electronegativity कि दो एटम्स के बीच जब कोवैलेंट बॉन्ड बनेगा तो कौन सा एटम, अगर दो अलग अलग एलिमेंट का एटम हुआ तो कौन सा atom shared pair of electrons को अपने तरफ ज्यादा खींचेगा। तो अब ये नॉन मेजरेबल क्वांटिटी है, तो अलग अलग साइंटिस्ट्स ने अलग अलग तरीके से एलिमेंट्स के Electronegativity को पता करने का अलग अलग स्केल बनाया। पिछले वीडियो में हमने पाउलिंग स्केल पे बात किया था, लाइनस पाउलिंग ने उस स्केल को बनाया था। आज के वीडियो में हम mulliken scale के बारे में बात करेंगे। चलिए देखते हैं mulliken ने किस तरह का फॉर्मूला दिया था एलिमेंट का Electronegativity पता करने का। ये बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है कि एक एलिमेंट का जो Electronegativity है ये दो चीजों पे डिपेंड करेगा, दो चीजों का एवरेज होगा। वो दो चीजें क्या क्या है? एक तो है आयोनाइजेशन एनर्जी और दूसरा है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। अब ये दोनों है क्या? अगर किसी एटम को हमें आयोनाइज करना है, यहां से अगर हमें एक इलेक्ट्रॉन को वैलेंस शेल से एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना है, तो इसके लिए जो एनर्जी प्रोवाइड करना होगा, this energy is ionization energy. अब इसी का उल्टा देखें, अगर इसी एलिमेंट में हम बाहर से एक इलेक्ट्रॉन अगर प्रोवाइड करवाएंगे, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करवाएंगे और इसे एनायन में कन्वर्ट करवाएंगे, पिछले केस में ये कैटायन में कन्वर्ट हो रहा था, पॉजिटिव आयन में, क्योंकि इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा था। अब अगर इलेक्ट्रॉन इसे दिया जाए, ये अगर इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा तो ये जितना एनर्जी रिलीज करेगा, वो होगा उसका इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। अब देखिए ये Electronegativity जो है वो है क्या? आप अगर इस एटम के पर्सपेक्ट में देखें तो ये एटम है और यहां पर वो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो ये इस पेयर को करेगा अपने तरफ अट्रैक्ट, जितना ज्यादा अट्रैक्ट करेगा उतना होगा उसका Electronegativity, उतना ज्यादा होगा। अब आप गौर करें, अगर किसी का आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होता है तो उसका मतलब क्या है कि यहां से वैलेंस शेल से एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए ज्यादा से ज्यादा एनर्जी देना होगा। ठीक है, मतलब अगर आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होता है तो आप कह सकते हैं काइंड ऑफ वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को इस तरह से इफेक्ट करेगा कि उसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ना चाहिए अगर उसका आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा हो, क्योंकि इसे निकालने में ज्यादा से ज्यादा एनर्जी देना होगा, मतलब ये और ज्यादा स्ट्रांगली इस इलेक्ट्रॉन को, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन को बहुत स्ट्रांगली अपने तरफ अट्रैक्ट करके रखा है। ये तो एक मुद्दा हो गया। अब अगर आप देखें कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी को, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या है, जब बाहर से एक इलेक्ट्रॉन दिया जाएगा तो उस प्रोसेस में वो कितना एनर्जी रिलीज करेगा। अगर वो ज्यादा से ज्यादा एनर्जी रिलीज करता है, मतलब वो उसे ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेंथ से, इस इलेक्ट्रॉन को ज्यादा स्ट्रेंथ से ये अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। अब दोनों ही चीजें जो है ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को अफेक्ट करता है। जैसे कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी अगर ज्यादा होगा, मतलब ये जो न्यूक्लियस है ये अगर ज्यादा तेजी से इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, इसका मतलब वो भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बढ़ाने का कोशिश करेगा। मुलिकन ने कहा कि एक एलिमेंट का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है ये आयोनाइजेशन एनर्जी उस एलिमेंट का जो है और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है, इन दोनों का एरिथमेटिक मीन होता है, इन दोनों का एवरेज होता है। यहां पर मैं आपको बता दूं कि ज्यादा पॉपुलर स्केल जो है वो mulliken scale नहीं, वो था पाउलिंग स्केल। तो पाउलिंग स्केल ज्यादा पॉपुलर होने के कारण, चूंकि ये दोनों अलग अलग स्केल है, पाउलिंग स्केल और mulliken scale, तो अलग अलग स्केल होने के कारण तरीका अलग अलग होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का वैल्यू पता करने का। इसीलिए जो वैल्यूज निकल के आता है एलिमेंट्स का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, वो वैल्यूज अलग अलग होता है mulliken scale में और पाउलिंग स्केल में। और जैसे कि पाउलिंग स्केल ज्यादा पॉपुलर है, इसीलिए जो mulliken scale का जो वैल्यू निकल के आता है उसे पाउलिंग स्केल में कन्वर्ट करने के लिए हमें एक कन्वर्जन इक्वेशन यूज करना होता है। Let's say कि मुलिकन का दिया हुआ जो फॉर्मूला था उससे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का वैल्यू ये अगर आता है ये, और हम अगर उसे पाउलिंग स्केल में उस हिसाब से स्केल करना चाहें, let's say कि पाउलिंग स्केल में एक वैल्यू आता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, mulliken scale में अलग वैल्यू आता है, तो इसे उसके हिसाब से एडजस्ट करने के लिए इसे एक नंबर के साथ मल्टीप्लाई किया जाता है और उसके साथ कुछ ऐड किया जाता है। यहां से भी आप समझ रहे होंगे इन तरीकों को यूज करने का जो टेंडेंसी है या प्रोसेस है उससे भी आप समझ रहे होंगे कि Electronegativity का कोई एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं होता, इसे स्केल किया जा सकता है। तो अब स्केल करने का जो फॉर्मूला है वो ये है कि Electronegativity जो mulliken के फॉर्मूला के हिसाब से आता है, अगर उसे स्केल करके हम एडजस्ट करते हैं पाउलिंग स्केल के साथ, तो let us से कि Electronegativity है जो एडजस्ट करने के बाद जो Electronegativity होगा वो है ये, जो कि बराबर होगा एक नंबर हमें इसके साथ मल्टीप्लाई करना होगा जो कि है, अगर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में इन्हें मेजर किया जा रहा तो नंबर वो होगा 0.374 इंटू ये वाला जो वैल्यू है, this value plus plus 0.17, अगर इन सारे वैल्यूज को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मेजर किया जाता हो तो ये है scaling formula from Mulliken scale to Pauling scale. Exactly Pauling scale वाला वैल्यू तो नहीं आएगा, लेकिन उसके आसपास का वैल्यू आएगा। तो ये था mulliken scale. अब मैं आपको बता दूं कि इस स्केल के साथ कुछ लिमिटेशंस एसोसिएटेड है। लिमिटेशन ये है कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का वैल्यू बहुत ज्यादा एलिमेंट्स के लिए हमें नहीं पता है, तो उनके लिए mulliken formula से हम Electronegativity नहीं पता कर सकते हैं, क्योंकि यही नहीं पता है। ये वैल्यू अगर नहीं पता होगा तो ये भी नहीं निकल सकता इसका वैल्यू भी। तो ये है उसका लिमिटेशन कि ये वैल्यू इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का वैल्यू बहुत ज्यादा एलिमेंट्स के लिए नोन नहीं है, is not known for many elements. बहुत ज्यादा एलिमेंट्स के लिए इसका वैल्यू हमें नहीं पता है। तो फिर इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और इससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि कोर्स करिकुलम के बाहर के भी वीडियोस हम लोग आपके लिए बना सके। अब मैं आपको बता दूं बाकी जो स्केल्स है Electronegativity के लिए, उन स्केल्स के वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पर स्क्रीन में मिल जाएगा, तो वहाँ क्लिक करके आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो I hope कि अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.